नमस्कार आप देख रहे हैं क्राइम तक मैं हूँ अश्विनी सिंग 26 जुलाई को नवी मुंबई पुलीस को एक लड़की की लाश बरामद होती है ये लाश रेलवे स्टेशन के बगल की जाड़ियों में मिलती है जिसकी बाद पुलीस तफ्तिश करने में चुट जाती है दरसल लाश की अवस्था जो होती है बहुत ही डरामनी और बुरे हालात में होती है जब पुलीस वहाँ पहुसती है तो देखती है कि लड़की के जो पुरे बॉड़ी पार्ट्स है उसे चट वीचट अवस्था में वहाँ किया गया था इसके साथ ही पत्थर से कई बॉड़ी पार्ट्स को कुछला गया था अब पुलीस इस लाश को पहले तो केस दच करती है अगले ही दिन अफागार दर जो जो जाता है और ये केस मर्डर केस के नाम पर रजिस्टर होता है इसके बाद पुलीस जांच परताल करने लगती है जांच परताल में पता चलता है कि ये 20 साल की लड़की यशर श्री शिंदे थी दरसल ये नवी मुंबई के उरन की ही रहने वाली थी जहां पर वो बेलापूर काम करने के लिए जाती थी इसी दर्म्यान सुबव वो निकलती है 25 जुलाई को अपने घर से अपने कमपनी जाने के लिए लेकिन बीच रास्ते में कुछ ऐसा होता है जिसके बाद अगले ही दिन उसकी लाश बरामत होती है दरसल 25 जुलाई को जब वो घर नहीं लोटती तो यशर्श्री के परिजन जो होते है परिवार वाले होते है फोरन पुलिस टेशन पहुंसते है और शिकायद दज कर आते है क्योंकि बेटी सुबह निकली थी काम के लिए लेकिन वो वापस घर नहीं लोट पाती आपको इस केस के बारे में कई अपडेट हमने आपको पहले भी दिखाया है लेकिन इस केस को लेकर एक ताजा अपडेट यह सामने आया है कि यशर्श्री का जो पोस्ट मॉटम रिपोर्ट है यानि प्री पोस्ट मॉटम रिपोर्ट जो आती है उसके मुताबिक कई ऐसे खुलासे हुए है जिसमें इस केस को लेकर पुलिस अब जांच परताल कर रही है हालांकि इस केस में जो आरोपी इसका बॉइफ्रेंड है यशर्श्री का दाउट उसे भी पुलिस ने करनाटक से अरेस्ट किया है इस मर्डर केस के लिए पुलिस ने कई टीमें गठित की जिसके बाद दो टीमों को काम पर लगाया गया जिसमें से एक टीम करनाटक पहुँची थी और दाउट को लेकर वो वापस नवी मुंबई के लिए निकल जाते है दरसल आयो जो होते हैं इस केस के वो पोस्ट मॉटम कर रहे है डॉक्टर से पूश्टाज करते है जाज परताल करने की कोशिश करते है कि क्या इस लड़की के साथ sexual assault हुआ है या किसी प्रकार का इस लड़की के साथ रेब जैसी घटनाओं को अंजाम दिया गया है इस पर डॉक्टर का जो जवाब आता है उसे हम इस वीडियो में आपको बताएगी दरसल जब पूछा गया पुलिस की ओर से कि क्या आपको लगता है ऐसा कुछ हुआ है लड़की के साथ तो डॉक्टर का जवाब आता है कि अभी preliminary जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक रेब की पुष्टी नहीं हुई है लेकिन पोस्ट मॉटम के पूरी रिपोर्ट आनी बाकी है आगे आएगी जिसमें ये खुलासा हो सकता है कि आखिर उस लड़की के साथ इस जगहन अपरात को अंजाम देने वाला दाउद ने क्या कुछ किया था जिसके बाद खुलासा पोस्ट मॉटम रिपोर्ट के बाद ही होगा लेकिन शुरुवाती जो पोस्ट मॉटम रिपोर्ट है उसके मुताबिक यही है कि यशरश्री के साथ कोई भी रेब जैसी घट्नाओं को अंजाम नहीं दिया गया था वही दूसरी और दाउद की बाद करें तो दाउद से पुलिस जब पूछती है जब पकड़ लेती है रिस्ट करती है उसे तो उसे पूछती है क्या तुमने क्या यशरश्री के कतल किया है इसके बाद वो तूट जाता है पहले तो वो कुछ नहीं बोलता लेकिन तूटता ह क्योंकि पुलिस के पास CCTV हात लगा था जिसमें ये साफ दिखाई दे रहा था कि पहले CCTV में कुछ मिनिट पहले ही वो लड़की जहां पर वारदात को अंजाम दिया गया है उसो जाते हुए दिखाई देती है इसके कुछ ही मिनिट बाद जो उसका बॉइफरेंड होता है यान करने के लिए ही वहां जा रहे थे इसी बीच इन में कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद उसने लगाता स्ट्रैप यानी धारदार हतियार से लड़की पर लगातार वार किया जिसकी वज़द से उसकी मौत हो जाती है वहीं जैसे उसकी बॉड़ी की अवस्था छत वीचत अवस् उन्होंने स्टेक्मेंट दिया है जिसमें उन्होंने बताया है कि इस लड़की के साथ सेक्ष्वल एसौल जैसी चीज़े नहीं हुई है लेकिन अभी पोस्ट-mortem रिपोर्ट पुरी आनी बाकी है जिसमें पता लगेगा कि आखिर क्या कुछ हुआ था उस रात उस लड़ और शनिवार को हमने अर्ली मॉर्णिंग में रिजिस्ट्र किया था मुर्डर का और जो कुछ हमें इंट्रोगेशन उनकी रिलेटिव्स फ्रेंड्स लोकल राइट्स दे रहे थे और टेक्निकल इंपूट से हम जो मिल रहा था उसकी आधार पर हमने करीब-करीब आर्टीम सब्सक्राइब करनाटक में होने की संबावना है उसके दद हमने दो टीम और यादगीर जिल्ला है शाहपूर तालूगा वहां पे दो टीम हमारी कारियत थी और तीन-चार सस्पेक्टेस में आपने बताया विसके बाद सस्पेक्ट से हमने इंट्रोगेट और करने के बाद सब्सक्राइब करें इसको आज सुबह हमने उनकी मदद से मोसीन और जो लोग थे भाके लोगों के लोकल लोगों के मदद से पकड़ा है जो तरचा हुई है डॉक्टर से और आयो की उसके इंक्वेस पंसनामा जो अबनों देखा है उसके इसाब से तो स्टैब इंजूरिस में हैं और जो चेहरे पर या जो बाकी इंजूरिस है वो आरोपी के दुवारा दिखने रही है या शादी को लेकर को भूंबंग की आप करें मिलना चाहते हैं तो इंट्रोगेशन पूरा करने ही पाए हम लोग जो इंफॉर्मिशन मिली है वो एक दूसरे को मिलने मिलने के जिसमें मिलना चाहते हैं तो जो में आप डेट और जो चेहरे के बाद कर रहे हैं में शंका है कि वह सकता है कि जो प्राणी होते हैं तो होनी के सम्भावना है पीम रिपोर्ट आने के बाद आज बूख लेगा अब लगता है कि दाउट शेक ना पर एक यारोपी ने सपर आप लगरे थे हमें और जब आपको बता दे कि कातिल जो उसका बॉइफ्रेंड है यानि दाउट शेक उसके बारे में कुछ खबर सामने आई है आपको हमने कल भी बताया था जिसमें उसके सोशल मीडिया को खंगाला गया तो कई ऐसे रील्स मिले जिसमें दाउट मायूस दिखता था यानि वो ऐसे दुखी दिखता था जैसे एक आशिक में टूटा हुआ या प्यार में टूटा हुआ आशिक जो होता है वैसा वो रील्स शेयर किया करता था अगर रील्स की गिरफ्ट में है दाउत लेकिन पुलिस हर एंगल से इस केस को जाज परताल कर रही है उससे पूश्टाच कर रही है क्या खिर उसने 20 साल की यशर्षी को क्यों मारा और उसका मकसद क्या था, मोटीव क्या था क्योंकि यशर्षी तो उससे फिर से कॉंटेक्ट में थी, घंडो बात होती थी लेकिन फिर भी उसने उस दिन 25 जुलाई को उसे बुलाया मिलने के लिए और मिलने के बहाने ही उसका कतल कर देता है जिसके बाद वो उसकी लाश को जाडियों के यहां फेक कर खुद फौरण फराद हो जाता है हलांकि कड़ी मशक्रत के बाद पुलिस को सफलता मिलती है जिसमें पुलिस दाउत को डिटेन कर लेती है